दोस्तों एक बात तो आपको पता ही होगा कि जब हम काफ़ी देर तक पानी में रहते हैं या पानी में काम करते हैं तो हमारी स्किन सिकुड़ जाती है। लेकिन कभी आपने ऐसा सोचा है कि आखिर ऐसा होता क्यों है? चलिए मैं आपको बताता हूँ। गाइज आपको बता दूं कि हमारे हाथ पैर की स्किन का सिकुड़ना ये बिल्कुल नेचुरल बात है, इसका हमारे शरीर पर कोई बुरा असर नहीं पड़ता है। दोस्तों medical.net की एक रिपोर्ट के मुताबिक ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारी स्किन के सबसे ऊपरी लेयर में सीबम नाम का एक ऑयल मौजूद होता है जो कि शरीर के लिए रेनकोट की तरह काम करता है। जब हम नॉर्मल पानी से अपना हाथ धोते हैं तो इस ऑयल की वजह से आराम से फिसल जाता है। जब हम ज्यादा देर तक पानी में रहते हैं तो ये सीबम ऑयल धुल जाता है, इसी वजह से पानी body के अंदर जाने लगता है। यही वजह है कि पानी में ज्यादा देर तक रहने के बाद हमारे हाथ पैर की स्किन सिकुड़ जाती है। लेकिन जब हम अपने हाथ पैर को पानी से बाहर निकालते हैं तो स्किन के अंदर घुसा हुआ पानी सूख जाता है और हाथ पैर की स्किन नॉर्मल हो जाती है। लेकिन गाइज हाथ और पैर की स्किन सिकुड़ने का एक और रीजन ये भी है, दरअसल हमारी स्किन कैरेटीन से बनी होती है और हाथ पैर की स्किन पर ये कैरेटीन बहुत ज्यादा इफेक्टिव होता है। जब हम कभी ज्यादा देर तक पानी में रहते हैं तो हाथ पैर की स्किन पानी को सोखने लगती है और जिससे हमारी स्किन सिकुड़ जाती है। और गाइज इस प्रोसेस को Aquatic wrinkles कहते हैं। दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमको सपोर्ट करें।